हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Ajay yadav और आज हम इस वीडियो में देखने वाले हैं कि हम लोग Middleware कैसे बना सकते हैं अपने Laravel के अंदर। तो यहाँ पर हम लोग अपनी पिछली वीडियो से कंटिन्यू करने वाले हैं। तो हमने अपनी पिछली वीडियो के अंदर एक क्रड ऑपरेशन बनाया था पूरे यूज़र के साथ में। यहाँ पर हमने ऐड यूज़र किया हुआ था, यहाँ पर हमने ऐड के लिए जो भी डिटेल्स वगैरह थी यूज़र की हम ऐड कर रहे थे और साथ ही हम इसको एडिट करके यहाँ से हम लोग उसको मल्टीपल रोल्स हम लोग यहाँ पे असाइन कर रहे थे। जैसे कि Admin और यूज़र का अगर मैं रोल यहाँ पे अपडेट यूज़र करूँ तो इसको दो यू, दो रोल यहाँ पे मिल चुके हैं अब Admin और यूज़र का, आप यहाँ पे देख सकते हैं। ये सब चीज़ें हमने अपनी पिछली वीडियो के अंदर बात किया था। इस वीडियो के अंदर हम लोग इसी चीज़ को कंटिन्यू करने वाले हैं और यहाँ पर हम लोग ऑथ सिस्टम बनाएंगे, यानी कि authentication सिस्टम एक पैकेज का यूज़ करके Laravel यूआई का, और साथ ही हम लोग Middleware का यूज़ करेंगे ताकि जो वैलिड यूज़र होंगे वही, यानी कि Admin यूज़र ही इस यूआरएल को एक्सेस कर सकता है। इस चीज़ के बारे में हम लोग यहाँ पर देखने वाले हैं। तो सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं कि यहाँ पर चलते हैं अपने टर्मिनल पर और हम एक Middleware क्रिएट कर लेते हैं। तो मैं यहाँ पर लिखूंगा P H P artisan make middleware और अपने Middleware का नाम। तो मान लीजिए मैंने Middleware का नाम यहाँ पर रखा हुआ है चेक रोल करके। तो जैसे ही मैंने चेक रोल्स को मैंने एंटर किया तो यहाँ पर इसने एक Middleware मुझे क्रिएट करके दे दिया है। अब अगर मैं अपने सबलाइम पर चलता हूँ, यहाँ पर हम चलेंगे अपने HTTP फोल्डर के अंदर, ऐप HTTP, यहाँ पर मुझे Middleware नाम का फोल्डर मिलेगा और यहाँ पर आपको मिल जाएगी एक फाइल जो कि होगी चेक रोल्स करके, यहाँ पर आप देख सकते हैं। ओके, तो इसके अंदर हमें रोल्स यहाँ पर चाहिए होगा जो हमारा हैंडल मेथड है। तो मैं यहाँ पर लिख सकता हूँ रोल्स करके इस तरीके से, है ना। ये एक एरे के फॉर्म में यहाँ से वो पास कर सकता है जो भी यूज़र रहेगा बेसिकली। तो इसको हम लोग कैसे यहाँ पर लिखेंगे अपने राउट के अंदर, web dot P H P में आएंगे और यहाँ पे आप लिख सकते हैं राउट ग्रुप करके और यहाँ पर आप Middleware पास कर सकते हैं और इसके अंदर फिर आप एज अ एरे आप पास कर सकते हैं। जैसे आपको चाहिए ऑथ और यहाँ पे चाहिए आपको मान लीजिए रोल्स करके, तो आप यहाँ पे लिखोगे Admin और मान लीजिए आपने यहाँ पे यूज़र लिखा। तो यहाँ पर आप क्या करो कि आप जब मल्टीपल रोल्स आप पास कर रहे हो यहाँ पर, है ना, तो इसीलिए हम लोग यहाँ पर क्या कर रहे हैं कि मान लीजिए यहाँ पे सिर्फ Admin के लिए, तो इसीलिए हम लोग क्या कर रहे हैं कि यहाँ पर हम लोग इस तरीके से थ्री डॉट्स लगा रहे हैं और यहाँ पे हमने रोल्स ले लिया। तो अब यहाँ पर हम लोग यहाँ पे जो भी कोड रहेगा आ, अपने फिल्टरिंग का वो हम यहाँ पर लिखने वाले हैं। तो हम लोग इस चीज़ को पहले कंप्लीट कर लेते हैं। तो यहाँ पर आप लिख दोगे फंक्शन और आप यहाँ पे जो आपका राउट है वो आप यहाँ पे पास कर दोगे इस तरीके से, ठीक है। ओके, तो यहाँ पर जो आपका चेक यूआरएल है इसके अंदर आप, आपको Middleware के कोड आपको लिखने रहेंगे जो कि वैलिडेट करेंगे, यानी कि सेग्रीगेट करेंगे आपके यूज़र को। तो यहाँ पर आप लिख सकते हो कि आ, जो भी यूज़र रहेगा वो हमारा यहाँ पे ऑथेंटिकेटेड यूज़र रहेगा। तो आप यहाँ पे लिखोगे यूज़र इक्वल रिक्वेस्ट और यहाँ पे आप यूज़र्स सॉरी यूज़र आप इस तरीके से आप लिख सकते हो। तो मैं यहाँ पे डीडी करके आपको दिखाता हूँ कि यूज़र के अंदर क्या मुझे मिल रहा है। तो अभी ये चलेगा नहीं, अभी मुझे क्या करना पड़ेगा कि एक पैकेज मुझे इंस्टॉल करना पड़ेगा Laravel यूआई का। तो मैं यहाँ पे लिखूंगा कंपोजर रिक्वायर Laravel यूआई।
ओके, यहाँ पे एक टाइपो रह गया मेरे को लग रहा है वेब डॉट पी एच पी में। इसको सेव करते हैं और वापस से हम लोग इसको रन करते हैं। तो अभी देखिए आपका जो पैकेज है वो यहाँ पे इंस्टॉल हो चुका है, आर्टिजन यू आई, और मुझे बूट स्ट्रैप चाहिए होगा तो मैं यहाँ पे लिखूंगा बूट स्ट्रैप और यहाँ पे ऑथ आ जाएगा आपका। तो यहाँ पर ये पूछ रहा है कि मुझे layouts app dot blade dot P H P यहाँ से आपको हटानी है कि नहीं हटानी है। तो हम लोग यहाँ से हटा देते हैं, तो हम लोग यहाँ पे यस लिख सकते हैं और इसने क्या किया कि सक्सेसफुली यहाँ पे सब कुछ यहाँ पे इंस्टॉल कर दिया। अब ये बोल रहा है कि आप N P M run install और N P M run dev command आप यहाँ पे रन कर लीजिए। तो मैं यहाँ पर लिखता हूँ एन पी एम इंस्टॉल और अब हम यहाँ पर लिखते हैं N P M run dev. इसको अब हम एक दूसरा टर्मिनल भी ओपन कर लेते हैं यहाँ पे, और मैं यहाँ पे लिखता हूँ P H P artisan serve करके, इस तरीके से। अभी हम एक बार अपने यहाँ पर आकर के देख लेते हैं कि ये कैसा दिख रहा है। तो मैं इसको डुप्लीकेट कर लेता हूँ और यहाँ से यूजर्स मैं ऐसे हटा करके एक बार एंटर करता हूँ। तो अभी देखिए कुछ इस टाइप का आपका इंटरफेस है। तो एक यूज़र को हम लोग यहाँ से लॉगिन करते हैं। मान लीजिए यूज़र को मैं यहाँ से लॉगिन करना चाहता हूँ, तो मैं यहाँ से इसको कॉपी करता हूँ और मैं यहाँ पे चलता हूँ लॉगिन के पास और यहाँ देखिए यूज़र की डिटेल, और अब मैं लॉगिन पे क्लिक करता हूँ। ये देखिए आपके होम पेज पे आ गया। ओके, अब अगर मैं यहाँ से यूज़र्स वाले पेज पे जाना चाहूँ तो देखो ये बोल रहा है कि roles does not exist. Okay, वो ऐसा इसलिए बोल रहा है बिकॉज ये जो हमने चेक रोल्स बनाया है ये हमने शायद kernel dot P H P में हमने इसको रजिस्टर नहीं किया हुआ है। यहाँ पर अगर आप नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको रजिस्टर करना पड़ेगा रोल्स के लिए। तो आप यहाँ पर लिखोगे roles equal app H T T P middleware और यहाँ पे चेक रोल्स जो आपकी क्लास है, ठीक है। तो ये जो रोल्स नाम है ये आपका web dot P H P में जो यहाँ पर जो आपने नाम रखा हुआ है ना ये वाला रोल्स, ये क्योंकि ये एक Middleware है तो इस नाम से हम लोग एक्सेस कर रहे हैं, इस नाम से ये जो रोल्स है वो यही वाला है। और यहाँ पर Admin क्या है, Admin उसका रोल का नाम है, ठीक है। इसको सेव करते हैं और वापस से अगर मैं इसको यहाँ पर रिफ्रेश करूँ तो देखिए कुछ इस टाइप का आपको दिखा रहा है। ये हमारा यूज़र है जो कि लॉगिन हुआ है, है ना। तो ये हमें कहाँ से मिल रहा है, ये हमें मिल रहा है अपने चेक रोल Middleware से यहाँ पर। तो अब हम यहाँ पे फिल्टर आउट कर सकते हैं कि वो यूज़र इस पेज को विजिट कर सके जो वहाँ पे प्रोवाइड किया गया है बेसिकली अपने web dot P H P में जो यहाँ से Admin है। तो यहाँ पर क्या करेगा कि सिर्फ ये जो Admin है, ये जो प्रोवाइड किया गया सिर्फ यही इस पेज को देख सकता है, कोई और नहीं देख सकता। इस चीज़ के लिए आपको क्या करना रहेगा कि आपको चलना रहेगा यहाँ पे चेक रोल्स के अंदर। आप यहाँ पे लिख सकते हो कि इफ अगर यहाँ पे यूज़र होता है एंड काउंट ले लेते हैं हम लोग, और काउंट के लिए हम लोग क्या करते हैं कि यहाँ पे रोल्स ले लेते हैं, मान लीजिए user roles करके। तो आप यहाँ पे लिखोगे user roles प्लग नेम और ये हो जाएगा टू एरे करके।
अभी हम इसको कमेंट कर लेते हैं। तो अभी अगर हम देखते हैं कि user roles के अंदर हमें क्या डेटा मिल रहा है, तो हम लोग यहाँ पे डीडी कर लेते हैं user roles करके, इसको सेव करते हैं। वापस से अगर हम ब्राउज़र पर चलते हैं, इसको करते हैं हम रिफ्रेश यहाँ से, तो देखिए दो यूज़र मिल रहे हैं, Admin सॉरी दो यहाँ पे रोल मिल रहे हैं, एक तो Admin का है और एक यूज़र का है। अगर मैं आपको इसको डेटाबेस में दिखाऊं, डीबी टेस्टिंग, और यहाँ पे आपका जो आपका रोल यूज़र है, ठीक है। तो यहाँ पर जो 14 यूज़र है, ये हमारा यूज़र जो अभी लॉग्ड इन यूज़र, उसके पास देखिए दो रोल है, एक तो एक नंबर का और एक थ्री नंबर का है, है ना। तो यहाँ पे एक नंबर का आपका Admin है और जो आईडी थ्री है वो आपका यूज़र है। तो यहाँ पर दो रोल है उसके पास बेसिकली, Admin एंड यूज़र के। ओके, और हमारे पास यहाँ से क्या मिल रहा है इस रोल्स के अंदर वो देख लेते हैं। तो अगर मैं इसको सिर्फ यहाँ पे रोल्स लिख दूँ, सेव करूँ और यहाँ पे अगर मैं इसको करूँ रिफ्रेश, तो देखिए यहाँ पर सिर्फ Admin मिल रहा है, है ना। ओके, तो अब हमें चेक करना पड़ेगा कि क्या ये वाले एरे के अंदर जो वैल्यूज़ है क्या वो इस एरे के अंदर हैं, तो वो हम कैसे कर सकते हैं। मैं इसको अनकमेंट कर देता हूँ और यहाँ पर आप एक इनबिल्ट फंक्शन आप पीएचपी का आप यूज़ कर सकते हैं जो है एरे इंटरसेक्ट का, और वो क्या करेगा कि वो यहाँ पे लेगा रोल्स, यानी कि जो पास किया गया है वहाँ से, और दूसरा आपका user roles करके, है ना। और फिर वो काउंट चेक करेगा कि अगर वो ग्रेटर देन जीरो है तो ही वो क्या करे कि वो उसको नेक्स्ट पे भेजे, एल्स में वो क्या करेगा कि वो उसको रीडायरेक्ट कर सकता है, रीडायरेक्ट बैक विद एरर, और यहाँ पे आप उसको बोल सकते हो कि भाई अनऑथराइज्ड। ओके, इसको सेव करते हैं और वापस से अगर मैं इसे यहाँ पर करता हूँ इसको रिफ्रेश, तो अभी देखिए ये इस वाले पेज को ये एक्सेस कर पा रहा है, यानी कि जो हमारा यूज़र्स पेज है। आ, यहाँ पे इसको हम कंटेनर में डाल देते हैं। बेसिकली ये भी सही से दिख नहीं रहा है, तो हम चलते हैं रिसोर्स के अंदर, व्यूज़ के अंदर, यूज़र्स, और यहाँ पे आपको मिलेगा index dot blade dot P H P. यहाँ पर आप कंटेनर डाल सकते हैं और इस टेबल को हम मूव कर देते हैं उसके अंदर। इसको सेव करते हैं और वापस से ये देखिए आपका कुछ इस टाइप का आपका इंटरफेस यहाँ पे दिख रहा है। तो अभी यूज़र के पास जो रोल है वो Admin का रोल है, है ना। और अभी अगर हम लोग क्या करते हैं कि इस वाले यूज़र को लॉगिन करके देखते हैं कि इसको क्या आ, वो इस वाले यूआरएल को एक्सेस कर सकता है। तो मैं इनकॉग्निटो मोड पे ओपन कर लेता हूँ, यहाँ से लॉगिन, और यहाँ पे मैं पेस्ट कर देता हूँ और यहाँ पे पासवर्ड एंटर मारता हूँ मैं। तो अभी देखिए ये होम पेज पर है, ठीक है, ये बंदा लॉगिन है। अब मैं यहाँ पे कर रहा हूँ यूज़र्स करके, तो ये देखिए इसको रीडायरेक्ट बैक कर रहा है अपने इस वाले पेज पे, होम वाले पेज पे, है ना। यहाँ पे देखिए मैं फिर से मैं इसको यहाँ पे लिखता हूँ यूज़र्स, तो देखिए ये जा नहीं पा रहा है यहाँ पे। ओके, तो इसकी जो आईडी है वो हम एक बार चेक कर लेते हैं कि इस, इसकी आईडी क्या है, ये इस विल बर्न के। तो यहाँ पर चलते हैं हम लोग अपने यूज़र्स टेबल के अंदर, और जो हमारा विल बर्न है ये रहा, इसकी आईडी थ्री है, है ना। तो इसको हम लोग क्या करते हैं कि एक Admin बना देते हैं, ठीक है। तो हम लोग यहाँ ये रहा थ्री और इसका यूज़र आईडी अभी टू पर है, इसको यूज़र रोल ना दे करके आप, आप, आप इसको फ्रंट एंड से भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए इसको यूज़र का रोल है, आप एडिट करें और इसको आप Admin भी बना सकते हैं। इसको अपडेट कर दें तो हमने इसको दो रोल दे दिए अब, Admin और यूज़र दोनों के। अब ये एक्सेस कर सकता है। अब अगर ये चाहे यहाँ पर डालेगा यूज़र्स तो अब ये यूज़र्स वाले पेज पे जा सकता है और इसको ये यहाँ पे एक्सेस कर सकता है। ओके, अभी अगर मैं इसके रोल को हटा दूंगा यहाँ से, जैसे कि मैं इसको एडिट करके यहाँ से Admin वाले को हटा देता हूँ, सिर्फ मैं इसको यूज़र का रोल देता हूँ और मैं यहाँ से करता हूँ इसको अपडेट। तो अभी देखिए सिर्फ इसके पास यूज़र का रोल है, बट ये अभी यूज़र्स वाले पेज पे। अब मैं इसको करूँगा यहाँ से रिफ्रेश, तो अभी देखिए इसको रीडायरेक्ट बैक कर दिया उसको होम वाले पेज पे, है ना। तो ये आपका रोल हो गया बेसिकली कि आप यहाँ पे आप क्या कर सकते हैं कि आप जब मल्टीपल रोल आप पास कर सकते हैं। तो अभी Admin का है, मान लीजिए कोई यूज़र का भी रोल हो गया तो आप इस तरीके से आप पास कर सकते हैं। Web dot P H P के अंदर आप यहाँ पे राउट को अपने प्रोटेक्ट कर सकते हैं रोल बेस्ड पे। I hope कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। यदि इस रिलेटेड कोई क्वेश्चन आपके मन में तो आप कमेंट सेक्शन में लिखिए, मैं उसका जरूर जवाब दूंगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।